क्रिस्त में प्यारे भाई और बहनों, आप सबों को जय यीशु। आज चालीसा का पांचवा इतवार है और आज वचन हम पढ़ेंगे संत योहन का सुसमाचार अध्याय 8 पद संख्या 1 से 11 तक। लेकिन मैं आज आपके साथ साझा करना चाहूँगी इसायास नबी का ग्रंथ अध्याय 43 पद संख्या 18 और 19। पिछली बातें भुला दो, पुरानी बातें जाने दो। देखो, मैं एक नया कार्य करने जा रहा हूँ, वह प्रारंभ हो चुका है, क्या तुम उसे नहीं देखते? मैं मरुभूमि में मार्ग बनाऊंगा और उजाड़ प्रदेश में पथ तैयार करूंगा। हम में से कई लोग ऐसे होते हैं जो अपने बीते कल में ज़्यादा जीते हैं। हमें वहाँ पर हुई जो घटनाएं हैं वो हमेशा अच्छा लगता है, दुख का हो या खुशी का। दुख का हो तो हम गम में डूब जाते हैं, खुशी का हो तो उसे सोचकर आनंद मनाते हैं। प्रभु हमसे कहते हैं कि पुरानी बातें भुला दो, जो भूतकाल में है, जो आपके जीवन में हो चुका है उसे भुला दो। भुलाने के लिए दो बातें हैं। एक, वो सारी बातें जो हमें बहुत दुख देती है, जहाँ पर हम हार गए थे। अगर हम उन चीज़ों को अपने जीवन में आगे लेके चलेंगे तो हमें कभी भी कुछ नया करने का, कुछ आगे आके करने की हिम्मत नहीं होगी। हम अपनी गलतियों में, अपनी वेदनाओं में, अपने हार में रोते बैठेंगे। और वचन कहता है, ना ही हमें भूतकाल में जो विजय प्राप्त हुई है, जो हासिल हुआ है, उस पर टिके रहना है। कई बार हम ऐसा होते हैं कि हम पुराना, जहाँ पे हमें लोगों को बहुत प्रोत्साहन मिला था, बहुत कुछ तालियां मिली थी, लोगों ने हमारी वाह वाह की थी, वो सोच के बैठते हैं। नहीं, वचन कहता है ना ही हार ना ही विजय, दोनों पर पकड़कर नहीं रुकना। भूतकाल से हमारे जीवन में जो जो घटनाएं घटी है उसमें से सीखने के लिए काफ़ी कुछ है। सबसे अच्छा एक पाठशाला हमारे जीवन का अनुभव ही है। लेकिन एक जीवन में सबसे टेरिबल प्लेस रहने के लिए वह है भूतकाल। वहाँ से बहुत कुछ सीख सकते हैं, लेकिन वहाँ पर हम रह नहीं सकते हैं, हमें वहाँ से आगे बढ़ना है। और वचन कहता है, देखो मैं तुम्हारे लिए कुछ नया करने जा रहा हूँ, क्या उस, क्या तुम उसे नहीं देखते? एलिय्याह नबी जब पूरे बाल देवताओं के पुरोहितों की हत्या की और वे वहाँ से भाग गए, तब उन्होंने बारिश के लिए प्रार्थना की। सात बार उन्होंने अपने सेवक को भेजा देखने के लिए कि बादल आ रहा है या नहीं। सातवीं बार सेवक आकर उनसे कहता है, एक छोटा सा बादल, एक हाथ के उतना एक छोटा सा बादल दूर ऊपर आ रहा है। और तभी नबी जाकर आहाब से कहते, भागो, बहुत जोर से बारिश आने वाली है। वो बहुत बड़ा तूफान था, बहुत बड़ी बारिश थी, लेकिन शुरुआत एक छोटे से मेघ से हुई थी। हमारे जीवन में भी प्रभु जब कुछ नया करते हैं, जरूरी नहीं कि वो बहुत बैंड बाजा बजा कर करे। छोटी सी शुरुआत हो सकती है, छोटा सा कार्य हो सकता है। हमारे जीवन में जब हम बहुत निराश हो तो एक छोटा सा बच्चा आकर हमारे सामने मुस्कुराए, कितना अच्छा लगता है। माँ अगर हमें गले लगाई और झपकी दी तो कितना अच्छा लगता है। छोटी सी बात। तो वर्तमान में प्रभु हमारे लिए जो नया करने जा रहा है, हमें ज़्यादा उस पे फोकस करना होता है, ना कि हमारे भूतकाल में। कई लोग कहते हैं बहुत कोशिश की, हार गए, हम इतना करते थे, हम उतना करते थे, इतना प्रार्थना करते थे, इतनी मेहनत की थी, कुछ फल नहीं हुआ, मेरे हाथ से वो गलतियाँ हुई थी, मैं अच्छा नहीं हूँ, मैं पापी हूँ। आप जैसे भी हो, हम जैसे भी हो, प्रभु हमें माफ़ करता है, हमारी पुरानी बातों को भुला देता है, वो हमारे लिए कुछ नया करता है। जैसा एक पिता अपने बच्चों को खुश करने के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार होता है, उसी प्रकार प्रभु भी हमारे जीवन में कुछ नया करने के लिए हमेशा तैयार रहता है। इसीलिए ही वचन में आगे हम पढ़ते हैं, मैं मरुभूमि में मार्ग बनाऊंगा और उजाड़ प्रदेश में पथ तैयार करूंगा। मरुभूमि में जहाँ कोई हमारे साथ नहीं रहता, धूप रहती है, तपती धूप रहती है, बहुत दिक्कतें आती है, वहाँ पर प्रभु कहता है तुम्हारे लिए मैं एक मार्ग बनाऊंगा जो असंभव है, प्रभु तुम्हारे लिए संभव करेगा। और प्रभु आगे कहते हैं जो उजाड़ प्रदेश है वहाँ पर भी तुम्हारे लिए पथ तैयार करेगा। जहाँ पर हमारे साथ कोई नहीं है, जहाँ पर कोई उमंग बची ही नहीं है, वहाँ पर प्रभु आशा की किरण डालेंगे, हमारे लिए कुछ नया करेंगे। आइए इस चालीसा में हम कोशिश करें पुरानी बातें भूल कर, वो जो गुस्सा था, वो जो पराजय का दुख था, अकेलापन था, जो हताश हो चुके थे, हमारे, हम पूर्ण रूप से अकेले पड़ गए थे, उन सभी वेदनाओं को, उन सभी दुखों को और उन सभी क्षणों को जहाँ पर लोगों ने बहुत हमारा प्रोत्साहन दिया, वो सभी चीज़ जो भी पुरानी बातें हैं उसे हम प्रभु को समर्पित करें। प्रभु से कहें अब हम इस पर पकड़ कर नहीं रुकेंगे, क्योंकि हमें विश्वास है कि हमारा प्रभु हमारे लिए कुछ नया करेगा।